वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की पते है सासंगत सत्गुरु पाश्या जी दे ओट आसरे दे सलका और वाले दिना दे वेच गुरु नाणिक सह पाश्या जी दी पावन रसनातों उचारन होई बाणी जिस्दा देशा वदेशा दे गुर्दवारा सह बान दे अंदर अमर्त वेडे कीरतन कीता जन्दा है असा की वार दी बाणी इस बाणी दी वेचार दे नाण असी जुणांगे गुरू नानिक सहर पाईशा जी ने इस पावन बानी दे अंदर संग की उपदेश देता है एक एक सलोक एक एक पावडी दी विचार दे नाल असी आउन वाली दिना दे अंदर संग पावांगे आज सिर्फ इस पावन बानी दी जो पूम का है पाव के इस पावन बानी दा सुरूप केवेदा है किन्य शब्द, किन्या पाॉडिया, किन्य स्लोक कि ये इस पावन बानी दा जो सिरलेक है हो सुदा की अर्थ है, की पाव है आज इस सब को जुनों सी समझन दा यतन करांगे पे अगले दिवान तो इस सारी पावन बाणी दी विचार देड़ी है वो एक एक दो दो सलोग करके एक एक पौड़ी करके जे में भी सत्गुरु पाईश्या जी समरख्था बख्षिश करनेगे इस बाणी दी विचार दे नाल अपन जुड़ाँए सा संगत गुरु गरंस है पाईश्या जी दे अंदर सत्गुरु पाईश्या जी ने मनुखता लू ब्रह्म विचार बख्षिश कर दे हुए इलाही ज्ञान बख्षिश करन वास्ते सत्गुरु पाईश्या जी ने बड़े ही टांग तरीके वरतेहन काव रचना दे ख्याल करो गुरु सह्या जी दी पावन बाणी एक काव रूप दे वेच है सासंगत एक हुंदा है वार्तक दा रूप जेडिया अपन वैसे गलां बातां कर दे हाँ ये वार्तक हुंदिया गालबात जेडिया पर बाणी काव रचना दे वेच्च है, काव रूप दे वेच्च है, कवता दे एक रूप दे वेच्च है साथ गुरू पाईश्या जिने गुरुबाणी दे अंदर अपने समे दे प्रचलत बड़े ही काव रूपां दी वर्तों किती गई जेडे काव रूप ओस समे प्रचलत साना जिमें अपा गुरुबाणी दे अंदर पड़े हां, पावण बाणी दे अंदर कोडियां मी आया हना एथे अलाणी आया हना एसे पावण बाणी दे अंदर सा संग जी एसे तरा बाई वारा मी दरज हना होने ए सारे ज़डे काव रूप ने न कवता दे रूप ने ए ओस समय तो ही लेके लुकाई दे अंदर बड़े ही प्रचलत सान अब व्यावाँ शादियां ते कोडियां गाईयां जानिया जदो कोई प्राणी संसार तो चले आ जाना उथे अलाणीया गाया जानीया फिर बारा मह गुरु पाइशाजी ने पावन बानी दे अंदर वरतिया है ए रूप भी वरतिया है बारा मह विसा संगत केवल सरी गुरु ग्रांसेब जी दे अंदर नहीं एवी सासंग जी इस खिते दा एक प्राणा लोक काव दा रूप है जिस दे अंदर वशोड़ी दी गल किती जान दी जी पर हाँ इना जुरूर है के साथ गुरू पाईशा जी ने एक जिन्ने भी काव रूप वरते हमना इना दे अंदर पाईशा ने रभी ग्यान बक्षिश कर दे हुएं इना दा मुहांदरा बदल के राखे देता इना दा रूप बदल के राखे देता जे थे एक कवता दे रूप काव रूप पहला सिर्फ लुकाई दे कहलो के एक मंदर रंजनता का सीमत सन जान लुकाई दे अंदर इना दी आम ही ताउरते लोक प्रियाता ही साथकुरू पाईशा जी ने इना नो रभी ग्यान दे नाल जोड़ देता सासंगत इसे ही तरा पाईशा जी ने बाणी दे अंदर वारां दी भी रचना कीती है वार कवता दा एक ऐसा रूप है पर प्राणे बेलें दे विच जदों किसे जांगते राजे किसे ने चड़ाई करनी है उन्ना ने अपने सपाईआँ दे अंदर जोश परंदे वास्ते अपने बड़ेवडेरेया सूर बिर योदेया दिया जड़िया गठावा उन्ना दी बहादरी दे कार नाबे ने ओ गवोने वारा दे रूप देवेच उन्ना योदेया दिया वारा गईया जांदिया सन सूर बीरा दिया वारा गईया जांदिया सन ते जोश परया जानदा सी उना सिपाईयां दे अंदर जेड़े जांगते जा रहे ने जेड़े चटाई करने लगे हम साथ गुरू पाश्या जी ने में एक जांग दी प्यारी करवाउंदे हुयां गुरू ग्रांसभ जी दे अंदर एना वारा दी रचना कीती है जेवे एक राजा अपने शिपाईयां दे अंदर जोश पर दा वड़े वड़े रहें दिया गठामा उना नुसना की उना दी बहादरी दे कारनामे उना नुसना की ते इसे ही तरीके दे नाल गुरू पाईशा जीने सा संगत जेड़ी एक जांग मनोख दे जीवां दे वेचे कहूर भी है ते बाहर दिया जंगा हों दिया ने एक जांग साड़े अंदर दिया जेड़ी हमेशा ही चल दी पही है वो ज़ांग केडी यसा संगाजी, वो ज़ांग है विश्या वएकारान दे नाल साड़े मन दी जांग उने इस जांगनू भी मन ताईं जेत सकता है ना जे मन तगड़ा होवेगा ते जे मन कमजोर हो जावें मन कमजोर पैजावें इस जांगनू जेतनी जग सकेगा विश्यावकारां दे काबू दे विच आजावेगा जीवन दी बाजी इनसान हार जावेगा इंसान दे जीवन दी सफलता दे वास्ते बड़ा जुरूरी ऐसा संगतो दा मन मझबूत होगे ते साथ गुरु पाश्या जी ने इस मानगु मजबूत करन वास्ते रभी ग्यान वारां दे रूप दे विच बक्षिश कीता हर एक तरां दे कर्म कांड, हर एक तरां दे पखांड दा तरम दे नाम दे पखांड दा पाश्या जी ने खंडन कीता ते सात्गुरु दा पला फड़के उस प्रमात्मा दे नाम दे नाल जोडंदी का कीद कीती सात्गुरु पाश्या जी ने ए वारां दा रूप वर्तिया तांके इनसान अपनी जिन्दगी दी जांग दे अंदर एना विश्या विकारां दे उपर फते प्राब्द कर सके गुरु प्यारी सासंगत बाणी दे भी असी बड़े ही प्यारे बचन पढ़दे हां सुखम नी सभजी दे अंदर गुरु अर्जन देव सचे पाश्या जी कीते ने कि जेवे एक इमारत आपना देख दे ना उसे इमारत नो थम्मा दा आसरा हुंदा है ओ इमारत नो थम्मा अज़ आशरे खिडोटी है ऐसे ही तरह मान ज़िदा आशरा हुंदा उश्व्द दा आशरा हुंदा है मान शव्द दे आशरे तकड़ा हुंदा बलवान हुंदा है बाणी दे बच्चन ने जेवें मंदर को थम है थम्मन त्यों गुर का शब्द मन है अस थम्मन जेवें पा खान नाव चड़तर है प्राणी गुर खरन लगत निस्तर है जेवें सासंगे जी एक मंदर और थम्मा दे आसरे खड़ता है जेवें कोई मनोख जेकर उन्हें द्रयाल नूँ पार करना है समुंदर नूँ पार करना है उन्हें पानी दे किसे भी सासंगो सोमे नूँ पार करना है और नाव दे उपर बेड़ी दे उपर चड़ेगा तो उ विश्यां विकारां तो जीवन दे वेचे हारदा नहीं सगों दे जीवन दी यात्रा सफ़ल हुंदिया है क्योंकि ओधी एना विश्यां विकारां दे जयत हुंदिया है ते ए जयत शव्द दे आसरे ही हुंदिया है सत गुरु पाश्या जी ने गुरु गरांट सहिव जी दे अंदर ए वारां दा रूप वरत्या ते स्री गुरु गरांट सहिव जी दे अंदर बाई वारां दर्जहान सासंग पुल बाई वारां दर्जहान जिन्ना दे विच्चों इक्की वारां गुरु पाश्य जी ने लिखिया हुई याने अते एक वार रामकली राग दे अंदर पाई सत्ता जी पाई बलवांड जी जो गुरु करदे की रतनी है सन उन्ना ने सासंगत जी आठ पाउडियां दी एक वार दी रशना कीती है रामकली राग दे अंदर सासंगत बाई वारां दे विच्चों गुरु गरांड सह्य जी दे अंदर दर्ज वी वारां दे नाल स्लोक दर्जहान दो वारां दे नाळ गुरु ग्रांजव जी दे अंदर स्लोक नहीं आई बाकी टीर वी वारां दे नाळ स्लोक मिल्दे ने एक पसंत की वार गुरु अर्जन देव सक्चे पाशाजी दी प्रसना तो उचार्ण हुई अते एक राम कड़ी की वार पाई सता जी पाई बड़वांड जी दी जो रचना है एना दोहां दे नाल सलोक नहीं हन बाकी सारियां ही वारां दे नाल सलोक दर्च हन सा संगत आसा की वार दी पावण बानी एक गुरु नानिक सह्व जी दी रचना है एस आसा की वार दी पावन बाणी दियां चवी पाऊडियां हन ते एना चवी पाऊडियां दे नाड उनाहथ सलोक दरज़ हन इना उनाड सलोकां दे विचों पंदरा सलोक जेडे ने ओ गुरु अंग दे पाश्चा जी दे भी दरज़ हन एक गल होर गुरु ग्रांत सह्व जी दे अंदर शे पात्षाहियां दी बानी है पहले पांच पात्षा ते फिर नौवे पात्षा सिरी गुरु तेग बहादर पात्षा जी शे पात्षाहियां दी बानी है ते गुरु अंगद देव पात्षाह जी दे बाठ स्लोक हान जेडे वाखवाख वारां देवेच दर्ज हन साथ गुरु पाश्या जी दे वैसे जड़े शब्द वाणी देवेच नहीं है गे बाठ सलोक ही हन जड़े वाखवाख वारां देवेच दर्ज कीते होई हन ते 15 सलोक आसा की वार दे अंदर गुरु अंगर दे पाश्चा जी दे विहान सा संगत एजड़ा वार दा रूप है ना कवता दा रूप ए मूल रूप दे वेच वैसे कलियां पाउडियां होंगियां सान आप जी ख्याल करना पाई गुर्दास जी जिनना ने सा संगर जी गुरु गुर्ण साहिब जी दी संपादना जोदों गुरु अर्जन दे पाश्चा जी ने कीते ते उदों गुरुबाणी लिखन दी सेवाने बाई उना दे कबेत आते उना दियां वारा मी मिल दियांने पाई गुर्दाशी दियां जेडियां वारा मिल दियाने ओ सिर्फ पाउडियां हन उठे सिलोक नहीं हन मूल रूप दे वेच वारा जेडियां ने ओ कलियां पाउडियां ही हुं दियां सन वारा दे नाल सिलोक सिर्फ दे सिर्फ गुरुबाणी दे अंदर वरते होए हन ते आप जी ख्याल करना कि एस पावण बानी दे नाल गुरु राम दा सपाश्चा जी दे शंत भी गाईन कीते जान देने। ते विचों गुरु राम दा सपाश्चा जी दे पावण अंग चारसो बाठतों लेके 475 तक आसा की वार्दी पावण बानी शिशोबत है। ते आसा राग दे अंदर ही पर वाख वाख थामा दे दर जान। ये जड़ी मर्यादा इस तरीके दे नाड़ चल दी आ रही है के गुरु राम दा सपाश्चा जी दा एक एक शब्द वो आसा की वार्दी एक एक पावण बानी दे बाबत। ये भी साखियाँ दे वेच जणम साखियाँ दे वेच मिलदाया। के सतगुरु पाश्चा जीने आसा की वार्दी बानी दी रचना, दो पागां दे वेच पाव के 15 पावड़ियां जेलियाँ ने उलह और दे नवासी धुनी चांद तुपड, उना दे कोडोना दी पर थाएं, सतगुरु पाश्चा जीने इन दी रचना कीती दे नो पटन दी तर्थी ते उचारन कीतिया, आसा की वार दी पावण बानी, एक गल्दा होर ख्याल करना, गुरू गरांद साहिब जी दे अंदर जिते वी वारा दरजहन, उते सात संगर जी की शब्द लिखिया है, राग लिखिया, ते नार की शब्द लिखिया है, दी नी लिखि गुरु नानित सहब जी दियां तेन वारां गुरु गरां सहब जी दे अंदर हान। गुरु नानित सहब जी दे अंदर हान। गुरु नानित सहब जी दे अंदर हान। उस सारी बानी नू जेस तरतीब दे वेचे जेस लड़ी दे वेचे आज असी देख देयां। इस सारी तरतीब गुरु अरचन दे पाश्या जी ने देती है। इस पावण बानी दा जेडा सरलेख गुरु अरचन दे पाश्या जी ने एस तरीके दे नाल लिखेया। जे साथ गुरु पाश्या जी ने इस सरलेख दे अंदर ही सानु इस पावण बानी दी सारी ही रूप रिखा ब्यान कीती है। पाश्या जी ने जो लिखेया वार सलोका नाल पी एजड़ी वार है पिस सलोका दे नाल है। सलोक पी महले पहले के लिखे है। उनसा संगत वार सलोका नाल हूर वारां दे नाल भी एए हैडिंग आया है। पर स्लोक पी महले पहले के लिखे एक खास को औरते आसकी वार दे सरलेख देवेचे ही दर्जे सासंगत एक वैसे ख्याल कीता जन्दा मन्ने आए जन्दा है कि जेडियां जिम्मा पहला बेंती कीती के वारा मूल रूप देवेचे सिर्फ पाउडियां ही हुंदिया सान पावन बाणिया है जित्थे पाँज पादशाईयां दे स्लोक दर्जहन जिस बाणी दा सिर्फ लेख है स्लोक वारां तेवदीग पाव के स्लोक जेडे वारां तो वद गई हुने दा की पाव है जेव पहला बेंती कीती के वारां सिर्फ पाउडियां दे रूप दे विच पहला हुंदियां सान। उन एना पाउडियां दे नाड स्लोक जेड़े गुरु ग्रांसेब जी दे अंदर ही मिल दे हन। ते ए पाउडियां दे नाल जेडे स्लोक ने ए सासंग जी गुरु अर्जन दे पाशा जी ने नाल दर्ज कीते ने पहला स्लोक वखरे पाउडियां वखरियां सान पर ए स्लोक पाउडियां दे नाल गुरु अर्जन दे पाशा जी ने दर्ज कीते जेडे स्लोक पाउडियां पावां दे नाल विचारां दे नाल मेल खांदे ओ सत्गुरु पाश्या जी ने उठे दर्ज कर देते वाख वाख वारां दे वेचे ते जेडे सलोक वारांतों वद गए ओ सलोक गुरु गुरंत सेव जी दे आखरी पाग दे वेचे दर्ज कर देते ते उदा सरलेख राख द पाव के उस लोक जेड़े वारांतों वदे हुए हन जां वारांतों वद गए हन और जदो आसा की वारदा से सतलेक पड़ दे हना सुलोक पी महले पहले के लिए प्रासंग जनम साखी दे अंदर जिक्र ओंदा है जदो गुरु नानिक सेव सचे पाश्या जी ने ए आसा की वारदा उचारन कीता ते सत्गुरु पाश्या जी ने उथे गाएन कीता बल्ले हारी गुर आपने देवहाडी सादवार और ए वलायत वारी जनु प्रातं जनम साखी वी क्या जन्दा है उस दे अंदर ए दर्ज है उन बल्ले हारी गुर आपने देवहाडी सादवार ए पावडी नहीं ए आसा की वारदा सुलोक है पेज़ा सासंद इस दा पाव ए है के जड़ी आसा की वारदी पावन बाणी है साथ गुरु पाश्या जी ने जड़ो इस बाणी दी रचना कीती है ते इस बाणी दे नाल उदों सलोक गुरु नानक से पाश्या जी नहीं अपने दर्ज कर देते सान ते बाद वेचे जेडियां बाकी दियां वारां ने उन्ना वारां दा रूप सिर्फ पाउडियां सी ते उन्ना वारां दे नाल इस वार दी तरज ते गुरु अरजन दे पाशा जीने बाकी वारां दे नाल उस लोक धर्जे कर देते पौडिया नाड ते जेडे सलोक वाद गए ओ गुरू ग्रान सहीब जी दे आखरी पार दे विच लेख दते पर आसा की वार दे नाड जेडे सलोक हन ओ गुरू नानक सह पाशा जी ने आप ही दर्ज कीते सन क्योंके गुरू ग्रांट सहीब जी दे अंदर वार सलोक का नाल एसर लेख ते होर वारा दे नाल भी लिखिया मिलदा है पर सलोक पी महले पहले के लिखे ए जोर देके गुरू पाशाज जी जड़ी गालकाई एसर लेख लिखिया है इस दा पाव एए है कि एस वार दे नाल जीड़े सलोक ने ओ गुरू नानक सहीब पाशा जी ने आप ही दर्ज़ कीते हैं जनम साखी तों ही एक गवाई जड़ी है उस सानु मिल जांदी है कि गुरू नानक सहीब जी ने आप ही दर्ज़ कीते ते उसे ही तर्ज़ ते उसे ही आशा की वार दे रूप और नसार बाकी दिया वारां दे नाल गुरू अरजन देव सके पाशा जी ने सलोक धर्ज़ कर देते जनों गुरू गरंस पाशा जी दी संपादन कीती ते वदे होई सलोक जड़े ने ओसा संग जी फिर गुरू गरंस पाशा जी दे आखरी पाग दे वेच धर्ज़ कर देते ते एस अनू वलायत वाली प्रातन जन्म साकीतों वी ये गवाई मेल जान दिये। उनसा संगत इस तु अग्ये सरलेख दे वेच आउंदा है तुन्डे असराजे की तुने। सा संगत गुरु ग्रांसेव जीदियां बाई वारां दे विच्चों। नौ वारां दे नाल सत्गुरु पाश्या जीने इस तरीके दे नाल संकेत दते हन तुकां दतियां हन के ए वार इस तुनी दे उपर जा इस तुनी दे उपर गाईन करनी है। ए अदेश सानू नौ वारां दे नाल मिलता है, पाव के नौ वारां के सत गुरु पाश्या जिने ए तुनियां चड़ाईयाने, तुनि दा पाव है एक तर्ज, गाइन करन दा गौन दा एक टंग, गौन दा एक तरीका, और एथे जड़ा पाश्या जिने लिखा न, तुन्ड आसराजे दियां वारां गौन दे सन, तुन्डे आसराजे दी शोबा गाइन करदे सन, उसे ही तुनि दे अंदर आसा की वारनों गाइन करना, उन ओ तुनि केड़ी है, ज़ा तुन्डा आसराजा कौन सी, संखेब जी विचार आपाई दी करी है, सा संगत, तो एक राजा हो सारंग जड़ाना सा संगत, उदी पहली पतनी जीदा पुतर असराज सी, उचालव सी, उन्हें जदन दुज्जा व्या करवाया, तो जड़ी असराज दी मत्रेई मां आई, उँ असराज ते ही मोहित हो गई, उन्हें असराज नू काबू करना चाया, पर असराज जड़ा बड़े ही उचे सुचे करदार वाला जीवन वाला सी, ओ मत्रेई मां दे शलावें देवेच ना आया, जड़ों एस तरीके दे नाल प्यार दे नाल शलावें देवेच ना आया, तो उसरी मत्रेई मां ने सारंग राजे दे कोल, पुतर दी शिकायत कर देती, चुठी शिका उने उ वजीर बड़ा सेयाना सी राजेडा वजीर नु पता सी के उधा जेडा पुत्तर है उधा किरदार जेडा वह बहुत उच्छा सचा है उन्हäg जलाजादानु किया कि राजे दे पुत्तर्नु मारना न הזmen ते उन्हानी की किता कि उन्हों एक खूदे वेचे सोटाई ते उदा हाथवाड के लायान दा ते उराजे नू धाता भी तेरा पुतर से कतल कर रहे है हाथवाडन करके हाथ जी दा वड़े हवे नू टुंडा किया जन्दा हां करके आसराजे दे नाल शब्द जुड़या है टुंडा बाद वीचे जो जो समा लगया सा संगत उस टुंडे आसराजे दी किसे ने देख पाल की ती किसे नू我 मेल गळा खूद वेचे डुगया हॉया उधी देख पाल की ती ओदा पलन पोशन हॉया और जदो जवान होया स्याना बहुत सी ते परमात्मा ने कोई बेद मनाई पिर ओ किसे गवांडी होर मुलक दा राज पाग दा उत्राद कारी बन गया उथे राजा बन गया और जदो समा अपनी चाल चल दा गया एदर जड़ा सारिंग राजा सी और सासन्ग जी जड़ी दुज्या का रवाली उधे तों दो पुत्र होर है और समा आया कि एदराज दे वेचे काल पैया अनाज बिल्कुल एदराज दे वेचे ना र्या ते एने फिर आपने वजीर ने अख्या भी आंड गुढ टूं पता करिये कि ते उस हाणों अनाज मिर जावे प्हुत WarsRP अपने अपने राज Region कल अंदर गा प्हुतर लें दाका सीजों गिए उसराज दापुट्र अशराजरा बनाशी पर तू आपनी दुझी पत्नी दे बहतावे दे वेच आके उन्हों एड़ी वढ़ी सया सुना देती उधाते तरे पुत्र दाते करदारी बड़ा उच्चा सी उधाते जीवनी बड़ा उच्चा सुचा सी उन्चे सारे पता लगा कि उन्हों अपने कीते पश्टावा हुया उन्हे सनेहा का लिया कि तु मेरा आके राज पाग जेड़ा उसांब उन्चे दो मिलन नवास के ते आस राज अपने पितावाल आया ते एदर जेड़ी हुना दुजी पत्री तो भी दो पुतर अगे जड़े हुए उन्ना ने वेख्या कि हुन जे आसराज एदर आ गया ते सारे राज पागदा मालक ते उन्ने बाण जाना फिर उन्ना ने आसराजे दे नाल जांग की ते जीदे वेचे टुंडे आसराजे दी जेत तो ही ते ए टुंडे आसराजे दी तुनी उस समे उदिया तरजाा बनाके उदी बहादरी, उदे उच्चे सुचे करदार दे स्विल ले गाए गए वाराँ पढ़िया गईया, ऑन वालिया पीडियाना नूँ उस दे उच्चे सुचे करदार दे इतिहास, उदा जीवन ओधी बहादरी दे कारना में वारां दे रूप दे वेच्च सुनाएं गए ओपांज तुकां दी वार उना दी कवता दा रूप हुंदा सी पांज तुकां दी ए वार सी जवें ओधे बचन मिल देने ओसे कवता दे थोड़ी ज रूप मिल देने पबकियो शेर सरदूर राय रन मारू वज्जे खान सुल्तान बढ़ सूर में विचरान दे गज्जे खात लिखे असराज जी पात शाही अज्जे टिका सारंग बापने दित्ता पारल अज्जे फते पाई असराज जी शाही परसजे ए जड़ी ओ तुनिया ए उस कवता दा रूप है ए दे ते साथ गुरू पाईश जी ने आख्या के असा की वार्दा गाइन करना ते एस तरीके दे नाल नौ वारां दे नाल सा संग जी ए तुनिया जेडिया ने ए गुरू गरान सहीब जी दे अंदर दर्ज मिल दिया ने और एस तों अग्गे चवी पाउडियां ते चवी पाउडियां दे नाल उनाहट स्लोकां दी रचना साथ गुरू पाईश जी ने की ती या एक एक करके इसी आउन वाले धना दे में चैप इस पाउड़ बानी दी विचार दे नाल जिवे जब जबे सथ गुरू पाईश जी किर्पा करने के साथ डे ते इस पाउड़ बानी दी विचार दे नाल जुड़ां के साथ संगत अज आप जी ने एनिया बेंतियां परबान करनी हैं जी खोईयां बेयंत ही पुल्हा चुका दी खिमशनी अग्यवासे असीस भक्षनी ते प्यार अद्वसादिक पर फ्र फते संजी करोवाखो जी वाही गुरूजी का खाल सा वाही गुरूजी की पति कंथ